दोस्तों, अगर साइबर Scam की बात करें या साइबर Fraud की बात करें तो एक Facebook बहुत अच्छा जरिया है ऐसे क्रिमिनलों का, जहां पर वो लोग घात लगाकर बैठे रहते हैं और आप जैसे लोगों को, यानी कि जो भोले लोग होते हैं, जिन लोगों को इन चीज़ों के बारे में जानकारी नहीं रहती है, ऐसे लोगों को ठगी का शिकार बना लेते हैं। आज इस Video में बात करेंगे इसी तरीके से एक कांग्रेस के नेता जिनका भी एक हनी ट्रैप करने की कोशिश की गई और उनसे 50 लाख रुपए की डिमांड की गई। मामला क्या था कि facebook पर दोस्ती हुई, ढाई लाख रुपए वसूल भी लिए गए और उसके बाद हनी ट्रैप में फंसाने की धमकी देकर 50 लाख रुपए की एक डिमांड कर दी जाती है। उसके बाद कांग्रेस के नेता जो हैं उनके हाथ पांव फूल जाते हैं कि आखिर अब वो करें तो क्या करें, क्योंकि उनको रेप की धमकी मिल चुकी थी। उन्होंने कहा जा रहा था कि अगर आप 50 लाख रुपए नहीं देते हैं तो आपको रेप केस में फंसा दिया जाएगा। तो आज इस Video में ये कंप्लीटली समझेंगे। तो उससे पहले नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel education for bharat में और मैं हूं आपका दोस्त बी के तिवारी। दोस्तों, हमारे देश में आजकल कई Scam चल रहे हैं और हमारे देश के जो साइबर क्रिमिनल हैं वो इतने उस्ताद हो गए हैं कि वो किसी न किसी तरीके का Fraud हमारे देश में चलाते रहते हैं। बेसिकली उसके लिए चाहे वो आपसे ओटीपी पूछकर आपके साथ Fraud करते हैं या फिर आपके साथ video call के जरिए आपके साथ Fraud करते हैं। और उसके बाद अगर बात करें नए Fraud की, तो facebook के जरिए आपको झांसे में लेकर आपको एक खूबसूरत लड़की दिखाकर आपके साथ Fraud कर सकते हैं। तो जो ये Fraud लगातार जो बढ़ रहा है ये भी हमारे लिए चिंता का विषय है और इसी वजह से हम लोग आपको समय-समय पर इन Frauds के रिलेटेड सारी जानकारी देकर आपको अवेयर करते हैं और हमारा मकसद रहता है कि आप लोग ऐसे क्रिमिनलों के जाल में ना फंसें। तो दोस्तों, आज जिस टॉपिक पर हम जो बात करने वाले हैं, यानी कि जो हमने विषय लिया है कि facebook पर दोस्ती करके ढाई लाख रुपए वसूले, यानी कि किस तरीके से facebook पर एक लड़की आपसे दोस्ती करती है और उसके बाद आपसे ढाई लाख रुपए वसूल भी कर लेती है और उसके बाद आप जब पैसा देना बंद कर देते हैं तो आपको हनी ट्रैप में फंसाने का, यानी कि आपके ऊपर एक रेप केस का चार्ज लगवाने का आपको एक दावा करके आपको धमकी दी जाती है और 50 लाख रुपए की डिमांड की जाती है। ये मामला वैसे अगर बात करें ये राजस्थान का ही है। राजस्थान के अंदर अगर बात करें नोखा, जो कि बीकानेर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, वहां के कांग्रेस के नेता यानी कि एक सरपंच है जो कांग्रेस से समर्थित हैं और उनके साथ क्योंकि वो Social Media पर एक्टिव थे, सामाजिक तौर पर या समाज सेवी के तौर पर वो आए दिन Social Media पर पोस्ट वगैरह डालते रहते थे। तो ऐसे में उनको एक लड़की जो कि काफ़ी खूबसूरत थी उसके जरिए से उनको एक रिक्वेस्ट मिलती है और उस रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करने के बाद जिस तरीके से लड़की बनकर आजकल एक Scam और चल रहा है जिसमें video call की जाती है, video call करके एक Video रिकॉर्ड कर लिया जाता है और फिर धमकी दी जाती है वायरल करने की। उसी तरीके से इनके साथ, क्योंकि ये समाज सेवी आदमी थे तो इन्होंने सोचा कि हो सकता है कोई मदद मांगने के लिए इस तरीके से रिक्वेस्ट सेंड कर रहा है, तो उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया और एक्सेप्ट करने के बाद दो चार दिन बात हुई और उन्होंने मदद मांगना स्टार्ट कर दिया। बताया कि मैं गरीब परिवार से हूँ या फिर मेरी कोई आर्थिक परेशानी है जिसमें आप मेरी मदद करो। तो जो समाज सेवी के रूप में जो कांग्रेस के जो सरपंच साहब थे, क्योंकि वो सरपंच थे, तो उन्होंने क्या है कि उनकी मदद भी की और लगभग दो लाख पचास हजार रुपए ऐसे व्यक्ति को दे दिया। जब ये पैसे इतने बढ़ गए और उसके बाद लगातार जो मदद मांगी जा रही थी लगातार चलती रही, तो सरपंच साहब ने देखा कि अब मदद करने से कोई फायदा नहीं है क्योंकि ढाई लाख रुपए जा चुके हैं। तो ऐसे में जब उन्होंने मदद करने से मना कर दिया, यानी कि उन्होंने बोला कि अब कोई मदद नहीं होगी, मेरे को जो मदद करनी थी या मेरे पास जो भी मेरी स्थिति थी उसके अकॉर्डिंग मैंने आपकी मदद कर दी है, तो ऐसे में जो लड़की है उसके द्वारा उन्हें रेप में फंसाने की धमकी दे दी गई और कहा गया कि अगर आप 50 लाख रुपए नहीं देते हो तो आपके खिलाफ रेप का मामला दर्ज करा दूंगी और आपको जेल हो जाएगी। दोस्तों ये बातें जैसे ही सरपंच साहब के नॉलेज में आई, सरपंच साहब के हाथ पांव फूल गए। उन्होंने देखा कि अब पुलिस के पास जाने के अलावा कोई दूसरा चारा नहीं है। जब वो पुलिस के पास गए तो उन्होंने ये सारी घटना पुलिस जो थाना अधिकारी है उनको बताई और उसके बाद पुलिस के द्वारा एक जाल तैयार किया गया उस लड़की को फंसाने के लिए और ऐसे में वो सौदा 10 लाख रुपए में तय हो गया। 10 लाख में तय होने के बाद जो लड़की थी उस लड़की का नाम था रितु चौधरी और उन्होंने के द्वारा जो जगह बताई जा रही थी कि आप 10 लाख रुपए लेकर यहाँ आ जाइए, वहीं पुलिस टीम के साथ सरपंच साहब पहुंचे और उस महिला को, उस लड़की को जो कि 25 ईयर ओल्ड थी, उसको वहां पर मौके पर ही दबोच लिया गया, यानी कि उसे पकड़ लिया गया। अब उसके बाद उन्हें जेल का रास्ता दिखा दिया गया। तो दोस्तों इस तरीके से हमारे देश में आजकल Scam चल रहे हैं और facebook पर लड़की की आड़ में या फिर लड़की बनकर आप लोगों के बीच में रिक्वेस्ट सेंड की जाती है, आपसे दोस्ती का एक हवाला दिया जाता है, आपसे एक दोस्ती की जाती है और उसके बाद आपके साथ ना जाने किस तरीके से अपराध कर दिए जाते हैं। तो आप लोग अवेयर रहें, सावधान रहें, क्योंकि हमारे देश में इस तरीके के क्राइम या फिर साइबर क्राइम लगातार चल रहे हैं, तो आप लोग अवेयर रहें। तो दोस्तों आज जो हमने आपको जानकारी दी है शायद आपको पसंद आई होगी। अगर आपको हमारे द्वारा दी हुई जानकारी पसंद आती है तो हमारे Video को लाइक शेयर जरूर करना। दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट Video में। जय हिंद, जय भारत।